नमस्कार दोस्तों, मार्च का महीना आने वाला है और मार्च का महीना नौकरी पेशा लोगों के लिए बहुत ही टेंशन भरा होता है और जो लोग किसी प्राइवेट संस्था में परमानेंट नहीं है उनके लिए तो ये महीना और भी टेंशन भरा होता है, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमें इस नौकरी से हाथ धोना पड़े, मतलब ऐसा ना हो कि हमें इस नौकरी से निकाल दिया जाए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में ये जानते हैं कि ऐसे वो कौन-कौन से लक्षण हैं जिसको देखकर आप ये पता कर सकते हो कि आपकी जॉब या आपकी नौकरी कहीं खतरे में तो नहीं है, कहीं आपकी नौकरी जा तो नहीं सकती। तो चलिए मैं आपकी परेशानी को दूर करने का एक छोटा सा प्रयास करता हूँ। मैं आपको कुछ ऐसे लक्षण बताऊंगा जिसके थ्रू आप जान सकते हो कि आपकी नौकरी पे खतरा है या नहीं है, मतलब आपकी जॉब सुरक्षित रहेगी या नहीं रहेगी। और साथ ही अगर आप ये भी जानना चाहते हैं कि आप अपनी जॉब को किस प्रकार से बचा सकते हैं, ऐसे वो कौन-कौन से तरीके हैं जिसके थ्रू आप अपनी जॉब को बचा सकते हैं, तो आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको इस सत्य को जानना चाहिए कि आजकल के दौर में कोई भी प्राइवेट नौकरी परमानेंट नहीं है, या यूँ कहे कि कोई भी जॉब सिक्योर नहीं है, क्योंकि इस मशीनरी और टेक्नोलॉजी के दौर में सभी संस्थानों के मेंस पावर पर निर्भरता कम हो गई है। मतलब आज आपका कंपटीशन अपने कलीग से नहीं है, अपने सहकर्मी से नहीं है, बल्कि आपको आपका कंपटीशन जो है वो मशीनरी से, टेक्नोलॉजी से है। तो आपको हमेशा अपना 110% देना होगा, तभी आप अपना जॉब बचा पाएंगे, अदरवाइज आपको अपने जॉब से हाथ धोना पड़ सकता है। तो चलिए मैं आपको कुछ ऐसे लक्षण बताता हूँ जिसके थ्रू आप जान सकते हो कि आपकी नौकरी पर कहीं खतरा तो नहीं मंडरा रहा है, कहीं आपकी नौकरी जाने वाली तो नहीं है। अगर आपने इन लक्षणों को ध्यान से देखा, अपने जहाँ पर भी आप काम करते हैं अपने ध्यान से देखा, तो आप बहुत इजीली पता कर लोगे कि आपकी नौकरी अब जाने वाली है। और अगर ऐसा लगे आपको तो आप अपना दूसरा कहीं पर देख लीजिए, मतलब आप अपनी व्यवस्था कहीं और कर सकते हैं, अपना जॉब कहीं और देख सकते हैं। तो इन लक्षणों को आप ध्यान से देखिएगा। पहला लक्षण, अगर हाल ही में आपके मैनेजमेंट में कोई परिवर्तन हुआ है, हाल ही में आपके मैनेजमेंट में कोई बदलाव हुआ है, तो सावधान हो जाइए, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि हर एक नया इंसान या आपका नया बॉस जो है वो एक नई सोच के साथ काम करना पसंद करता है। हो सकता है कि वो अपने नज़दीकी लोग या अपने जान पहचान के लोगों को ज़्यादा प्रेफरेंस दे, तो आपकी नौकरी वहाँ पर खतरे में आ सकती है। दूसरा, आपके इंस्टीट्यूट या आपका संस्थान जिसमें भी आप काम करते हैं वहाँ की इम्पोर्टेंट एक्टिविटी की खबर आपको नहीं मिल पा रही हो या आपको बताना ज़रूरी नहीं समझा जा रहा हो, तो सावधान हो जाइए, आपकी नौकरी खतरे में हो सकती है। तीसरा, आपके संस्थान में या आपके इंस्टीट्यूट में होने वाली ज़रूरी मीटिंग में आपको नहीं बुलाया जा रहा हो, समझ जाइए खतरा मंडरा रहा है। फोर्थ, आपको कोई भी बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जा रही है, चाहे आप उस रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए कितने भी परफेक्ट क्यों ना हो, फिर भी आपको कोई जिम्मेदारी, बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जा रही है, समझ जाइए खतरा मंडरा रहा है। आपको वर्कलोड के थ्रू या मेंटली परेशान किया जा रहा हो, समझ जाइए खतरा आने वाला है। आपके अच्छे से अच्छे सजेशंस को नज़रअंदाज किया जा रहा हो, चाहे वो सजेशन उस संस्था के लिए कितने भी महत्वपूर्ण क्यों ना हो, फिर भी आपके सजेशंस को नज़रअंदाज किया जा रहा हो, नेगलेक्ट किया जा रहा हो। आपके द्वारा किए गए काम में बेवजह गलती निकाली जा रही हो, गलती नहीं है तो भी जानबूझकर गलती निकाली जा रही हो। आपके सामने आपके इक्विवेलेंट यानी आपके समकक्ष जो कलीग हैं उनकी तारीफ़ की जा रही हो और आपके काम की तारीफ़ नहीं की जा रही हो, जबकि आप भी उतना ही अच्छा काम कर रहे हो तो भी। आपको ऐसे प्रोजेक्ट दिए जा रहे हो जो आपके लिए बहुत ही कठिन हो और इतना कम समय दिया जा रहा है जिसमें किसी भी इंसान के लिए करना कठिन हो। और सबसे ज़रूरी, इतना सब कुछ करने के बाद भी अगर आप अपनी जगह से नहीं हिल पा रहे हो, मतलब आप अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हो, तो इनडायरेक्टली आपको सबके सामने आपकी इंसल्ट की जा रही हो ताकि आप खुद वो जॉब को छोड़कर चले जाएं। तो ये 10 मैंने आपको लक्षण बताए हैं। अगर भगवान ना करे ये लक्षण आपके साथ हो रहे हों, अगर ये लक्षण में से 60-70% लक्षण भी आपके साथ अगर घट रहे हो, ये घटनाएं आपके साथ घट रही हो, तो सावधान हो जाइए, आपकी नौकरी जाने के फुल चांसेस है। अगर ऐसा आपको लग रहा है तो जल्दी से जल्दी आप कहीं और अपना व्यवस्था कर लीजिए। तो ये थे वो लक्षण जिनके द्वारा आप आसानी से पता कर सकते हो कि आपके जॉब खतरे में है या नहीं है। मान लीजिए ये सारे लक्षण आपके साथ घट रहे हो, सारी घटनाएं आपके साथ हो रही हो और आप चाहते हो कि आपकी जॉब बचे, आप चाहते हो कि आपकी जो नौकरी है वो ना जाए, तो इसके लिए आप क्या करेंगे? ऐसे कौन-कौन से उपाय हैं, ऐसे कौन-कौन से पहलू हैं, ऐसी कौन सी ट्रिक्स हैं जिसके थ्रू, जिसको यूज़ करके, जिसको फॉलो करके आप अपनी जॉब को आसानी से बचा पाएंगे और लंबे समय तक एक ही संस्थान में आप अपनी जॉब कर पाएंगे, फिर चाहे उस संस्थान में आपके कितने भी दुश्मन क्यों ना बन जाए। तो आपको मेरा अगला वीडियो देखना होगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है। तो आगे की जो बात है, यानी कि आप अपनी जॉब को सिक्योर कैसे कर पाएंगे, कौन-कौन से उपाय है, कौन-कौन से तरीके हैं, कौन-कौन से पहलू हैं जिनको आप फॉलो करके अपनी जॉब को बचा पाएंगे, तो आप हमारा अगला वीडियो जरूर देखिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।